मारकंडे पुराणम अस्ट बंचा सद्ध्या आया हा क्रोष्टु की कहिलेन भगवन आपनी आमान निकट भारत बश्चेर विशाय सम्यक रुपे किट्तन कोरीलेन एबं शेई भारते जे शकल नोदी पर्वत देश ओ ताहाते जहरा बशती करे तत सम्यक रुपे किट्तन कोरीलेन किन्तो आपनी पूर्वे कोहिया आशेन जे भारत बश्चे भगवान होरी कुर्म रुपे अभस्थान कोरीते छेन एखने ताहारी संगस्थान की रुप ताहाई अशेश रुपे स्रबन कोरीते बाशना कोरी शेई देव जनार्दन कुर्म रुपे की प्रकारे अभस्थान कोरीते छेन एबं तत द्वारा मनुष्येर सुभा शुभ बाकी प्रकारे प्रकाशित हए भगवन ताहार मुख चरोन जे रूपे आछे तत समुदाई असेश रूपे कित्तन करून मरकंडेय कहिलें द्विजबर शेई देव भगवान कुर्म रूप धारन करिया एई नवधा भिन्न भारत बश्रके आक्रमन करोतो पुर्व मुखे अवस्थान करिते छेन नक्षत्र ओ बिशय शकल नवभागे बिभक्त होई या ताहार चतुर्दिके अवस्थान करिते छे द्विजबर सम्यक रूपे ताहा श्रबन करो बी मंडब्य बेद मंत्र शल्व नीप शक उज्जिहान गोश संख्य खश शारश्वत मच्य शुरशेन माथूर धर्मारन्य जिवतिशिक गौरक ग्रीव गुराश्मक उदबेहक पांचाल संकेत कंक मरुत काल कोटी पासंड पडिपत्र निवास्थान कापिंगल बाह्यकुरू उडुम्बर ओ गजाह्व एई शकल देश कुरमेर मध्यस्थल अश्रय कुरिया आछे कृत्तिका रोहिनी ओ म्रिगशिरा एई नक्षत्रत्र त्रय शेई मध्यवासी लोक गनेर सुभाशुभ पुरिचायक ब्रिशद्ध्वज अंजन जम्बु नामक मानोबाचल शूर्प कर्ण ब्याग्रमुक खर्मक कर्वटाशन चंद्रेश्वर खश मगद मैथील पोंड्र को बदन दंतुर गिरिशकल प्राग जियतिश लवहित्य सामुद्र पुरुशादक पुर्णत्कट भद्र गवुर उदायाचल कशाय मेखल मुष्ट तामरलिप्त एक पादप बर्धमान औकोशल एई शकल कूर्म रुपी भगवानेर मुख देशे संगस्थित अर्द्रा पुनर्वसू औपुष्या एई नक्षत्र तिन्टी ताहर मुखे अवस्थित ताहर दक्षिन पादे जे शकल अच्छे ताह बोलितेची क्रोष्टुके श्रबन करो कलेंग, बंग, जठर, कोशल, मुषिक, चेदी, कूर्धकर्ण, ओ, मत्चिय, प्रभिति जे देश शकल बिंध्य पर्भतेर निकट अवस्थित आर्बिदर्भ, नारिकेल, धर्मद्विप, वैलिक, व्याग्र ग्री महाग्रीव, त्रयपूर, स्मस्रधारी, कोईशकिंध्या, होईमकूट, निशध, कटकस्थल, दशार्ण, हारिक, व्याकु लालक, नग्न, निशादो देश, ओ, पर्ण, सबर, प्रभिति देश, एबं, असलेशा, मंबा, ओ, पुर्भ फल्गुनी, नक्षत्च ताहार, पुर्भ दक्षिन पादे, अबस्थान करीते छे, लंका, कालाजिन, शैलीक, निकट, महेंद्र, मलय, ओ, दरदूर पर्वतस्थ, जनोपद, शकल, करकोटाक, बनस्तित, देश, शकल, भ्रिगु, कच्छ, कंकन, आभीर, बेन्वानोदिर, तिरस्तित, देश, शकल, अबंति, दाशपूर, आकनी, महराष्ट्र, करनाट, गो नर्द, चित्रकोट, चोल, कोलगिरी, क्रोंच द्विप, जटाधर, काबेरी, रिश्य, मुकस्तित, देश, शकल, संख, शुक्ति, प्रभिति, बैदूरिय, शैल, प्रांत, चरोशमुह, बारीचरोकुल, कोल, चर कुसुद्रादी, एई उभाई गिरिस्तित, जण शकल, उखावन, पिशीक, कर्मनायक, दक्षिन, कौरूष, रिशीक, ताप शाष्ट्रम, रिशब, सिंहल, कांची, तिलंग, कुंजर, ओ, दरी, कच्छस्तित, लोकोगन, एबं ताम्रपर्णी, एई शकल, कूर्मेर, दक शिनदिके बिराजमान, बह्यपाद, काम्बोज, पल्हब, मडवामुक, सिंधु, सौवीर, आनर्त, वनितामुख, द्रावन, आर्गीग, शुद्र, कर्ण, प्राधेय, बर्बर, किरात, पारद, पांतिय, पारशब, फल, धुर्तक, हेमगीरिक, सिंधु, कालक, रैवत, स दौराष्ट्र, दरद, द्राविड, ओ, महर्नब, एई शकल जनपद, कूर्मेर, अपोर, दक्षिनपदे, अवस्थान करे, श्वाती, विशाखा, ओ, अनुराधा, एई नक्षत्र त्रय, ओई शकल देशेर, शुभा, शुभेर, शुचना, करिया थाके, मनिमेग, क्षुराद्री, खंजन, अस्तगेरी, अपरांतिक, हई है, शांतिक, बीप्रशांत, कुंकन, पंचनद, बमन, अबर, तारक्षूर, अंगतक, शरकर, शालमल, गुरुस्वर, फल्गुनाक, बेनुमत्य, फल्गुलुक, गुरुह, कलह, एकेक्षन, बाजी केश, दिर्गक ग्रिव, शुचुलीक, और अश्वकेश, एई समस्त देश, कूर्मेर, पुच्छे, अबस्थित, जेश्ठा, मुला, और पूर्भाशडा, एई तीन नक्षत्र, कूर्म, पुच्छे, बिराजित, मांडव्य, चंडखार, अश्मक, लालन, कुशार्त, लड़ह, स्त्री बाह्य, बालिक, निसिंह, बेनुमती, बलावस्थ, धर्मबद्ध, अलुक, और उरुकर्म, एई शकल देश, कूर्मेर, बामपदे संहित, उत्तराशडा, श्रबना, धनिष्ठा, और एई नक्षत्रत्रय, और तत्स्थाने अबस्थित, कोईलास, हिमालाय, स्मान, बशुमान, क्रोंच, करुबक, शुद्जवान, रसालय, कोईकाय, भोगप्रस्थ, यामून, अंतरद्विप, त्रीगर्त, अग्निज, अर्धुन, अश्वमुक, प्राप्त, चिवीड, केशधारी, दसेरक, वाटधान, शबधान, पुषकल, अधम, कोईरात, तक सिल, अंबाल, मालव, मद्र, वेनूक, बदंतीक, पिंगल, मानकलह, हुन, ओहल, मनडव्य, भूति युवक, शातक, हईमतारक, यसमत्य, गांधार, स्वरस, गर, राशी, युधेय, दासमेय, राजनी, श्यामक, औ, क्षेम, धुर्त, एइशकल, जनपद, कुर्मरुपी, भगबानेर, बामकुक्षी, आश्राय कोरिया, अबस्तित, सतभीषा, पुर्वभाद्रपद, उत्तरभाद्रपद, नक्षत्र, तथाकार, सुभो, सुभो, सुचक, किन्नर, राज्य, पशुपाल, कीचक, काश्मीर, अभिशार, जन, दरद, तंगन, कुलाट, स्वयरिष्ठ, ब्रम्ह पूरक, बनाह भह्यक, किरात, कौशिकानंद, पल्हव, लोलन, दरवाद, मरक, कुरट, अन्यदारक, एक पाद, खश, घोष, श्वर्ग भौम, अनवध्यक, यवन, हिंग, चिर, प्रावरन, त्रिनेत्र, पूरव, औ गंधर्व, एई देश्शकल कूर्मेर, पूर्व, उत्तर पदे, अवस्थित, रेवती, अश्विनी, ओ भरनी, एई नक्षत्र त्रय, द्वारा, इहादेर, शुभा, शुभ, संग, शुचित, होईया, थाके, धेद्विज, एई शकल, नक्षत्र, पिडित, होईले, यथाक्रमे, उक्तदे, शकल, पि पिडितेई, शेई देशेर, भव, हय, है, हे मुनिस्ट्रेष्ठ, शेई ग्रह, तत देशेर, सुभा, सुभ, सुचक, हे द्विजत्तम, प्रत्यक, देशेर, न्याय, तत्रत्य, जनग, नक्षत्र, बा, ग्रह, संभूत, भव, अथबा, सुभ, होईया, थाके, श्विय, न ओ, अमंगल, हाए, द्रभ्य, गोष्ठ, भृत्य, सुभ, है, तनया, भा, भारियार, उपरे, पुन्यबान, व्यक्ति, गनेर, ग्रह, जाय, तो, भव, है, है, अल्प, पुन्य, ग्रह, गनेर, निजेर, देश, परी, ग्रह, पिडा, हाए, एबं, पापी, गनेर, शकल, नक्षत्र, ग्रह, जाय, तो, सुभा, सुभ, भोग, करिया, थाके, नक्षत्र, विशाय, एई, जे, कूर्म, संगस्थान, आमी, बोलिलाम, यहा, देश, तुल्य, सुभा, सुभ, सुचक, शुतरां, देश, नक्षत्र, ओ, श्विय, ग्रह, पिडाय, लोक, बाद, शकल, अबगत, होईया, मेधाविगन, शाम्ति, करिभेन, देवता, ओ, दोित्त, दिगेर, दो हदो, सकल, आकाश, होईते, पृतीत, होईया, लोक, अमध्य, लोक, बाद, रुपे, विश्रुत, होए, पुंडित, गान, शाम्ति, बिशाय, इहा, अबश्र, करिभेन, शाम्ति, लोका आपबाद केओ परित्याग करीबें ना एई शकुलेर शांती करीले मानवगानेर शुभ योग हाए दुरिता आगम क्षाय हाए शुभधाय हाए एबंग पापेर हानी हाए एई शकलेर शांती ना करिले इहारा पुरुषेर समस्त द्रभ्य ओ बुद्धिर आनी करे। शुतरां लोक बाद रतो ओ शांती पर प्राग्गोगन ग्रहपिडा काले लोक बाद ओ शांती करीबेन। इहाते शांती काले काहर द्रह आचरण करीबेन ना। उपवाश करीबेन चोइत्य बंदना करीबेन। जब हम दानस्नान करीबेन एबं क्रधादी परित्याक करीबेन। पंडित्गन समस्त प्राणिर उपर अद्रोह ओमैत्री स्थापन करीबेन। असत्य बाक्य ओ अतिवाध परित्याक करीबेन। यावतिय पिडातेई मानोबेर ग्रह पुजा करा कर्तव्य हेद विजत्तम एईरूप करिले प्रयत मनुष्टिय गनेर ग्रह नक्षत्र जात अशेश भयंकर विग्न शकल उपसमित हाए हेद विजत्तम शेई भारोदवर्षे कुर्म रूपे अबस्तित विभु भगबान नारायनेर विशाय कथित होईलो शेई अचिन्ति आत्मा नारायनेर उपरी समस्त प्रतिष्टित रोहिया आचे प्रति एक नक्षत्र समस्तित देवता शकल ताहरी उपरे अबस्तित ताहर मध्य अग्णी प्रिथिवी अचंद्र विद्यमान आचेन मेशादी तीन राशी ताहर मध्यस्थले अबस्तित मितुनादी दुई राशी ताहर मुखे विद्यमान करकट ओ शिंह राशी ताहर पूर्व दक्षिन चरोने अवस्थान करिते छे शिंह कन्या ओ तुला एई राशित्त्रय ताहर कुक्षिर उपर बिराजित तुला ओ ब्रिस्चिक राशी ताहर दक्षिन पस्चिम पदे विद्यमान ब्रिस्चिक ओ धनु राशी तहार पृर्वत्तर चरणेर उपर मीन औमेश राशी आश्राय करिया बढ़्तमान रहिया आछे હે दवિજाबर કુરુમેર ઉપरી દેશ ઓ નकત્ર જે રૂપે અવસ્થીત આછે તાહ કીત્ત્ત હોઈલો उपरी देश ओ नक्षत्र जे रूपे अवस्थित आछे ताहा किट्तित होईलो एई देश बिशय राशी शकल जे रूपे अवस्थित एबंग राशी ओ नक्षत्र रूपर ग्रह शकल जे रूप बिद्यमान आछे ताहा किट्तित होईलो शुतरां ग्रह नक्षत्च पिडा होईले एई रूपे देश पिडा निद्देश कोरीवे देश पिडा अधी घोटीले स्थान कोरिया दान होमाधी नियम शकल कोरीते होईबे एई जे विश्णुर चरन स्वरुप ब्रह्म्हा ग्रह गानेर मध्धिय अभस्थान कोरीते छेन इनी नारायन अचिन्तियात्मा जगत कारुन ओ जगतेर प्रभु अस्ट पंचाष अध्याय समाप्त उनसोष्टी तमो अध्याय मारकरंडेय कोहिलेन मुनिबर एई आमी भारत बश्षेर विशाय यथा यथा किट्तन कोरीलाम एई भारतेई शत्य त्रेता द्वापर अकोली रूप चतुर युग बर्तमान एबं एई स्थानी ब्राम्हन ख्षत्य वैश्य शुद्र चतुर बर्णेर भेदा छे एखाने शत्य त्रेता द्वापर कोली एई युग चतुष्टायर भेदेय और त्रत्य मानवग्वान यधाक्रमे चारी शतो तिन शतो दोई शतो ओ एक शतो बच्षर जिवीत ठाके एक खने ताहर विशाय अबगत हो श्वेत पर्ण नील शयवाल कोरंज ओ पर्ण शालाग्र नामक पाच्टी उतक्रिष्ट कुला चल एई बर्ष्र मध्ये अवस्तितर ही आछे एबं एई पर्वत शकल होईते उत्पन्न होईया बहुतर क्षुद्र पर्वत ओ बर्ष्र एई बर्ष्र मध्ये कुमुद संकाष शुद्ध सानु सुमंगल इत्यादी अन्न शत शहस्त्र जनपद क्षुद्र क्षुद्र पर्वत बिशिष्ट होईया नानारुपे अवस्तान कोरिते छे शिता शंखावती भद्रा ओ चक्रावर्तादी अनेकानेक नोदी ओती शित ताहरा शकलेई संखो निर्मल सुबर्ने न्याय प्रभाविशिष्ट होई एबं उत्क्रिष्ट संगत और पवित्र होईया सहस्त्र बर्ष जिवित थाके ताहरा के होई मंद बाउत्तम नए कारण शकलेई समदर्षन तत्रत्य मानवगन शकलेई सभावत तितिक साधी अस चरण हस्त ओ लोचनत्राय समन्वित होईया अबस्थान करिते छेन शेई जगदिश्वरेर विशाय शकलो एई रूप जानिते हाए अनुतर शुमेरूर पस्चिम देश अस्तित कि एतु माल बर्षेर विशाय अबगत हो एई बर्ष मध्ये जे सात्रिकुला पर्वत आछे ताहा दिगेर नाम यथा विशाल कम्बल क्रिश्ण जयन्त हरी परवत विशक ओबर्धमान एतत भिन्न प्रितिविर मौलिस्वरूप महा काय आरो सहस्ट शहस्ट परवता छे ताहाते शाक पोत करम्भक एबं अंगुलाक्य प्रभिति नानाविध जनगन बशती करे एई वर्षे रंक्षु श्यामा ओकम्बला नामनी नोदी आछे तनमध्ये मनोहारेनी सर्वकाल सलीला श्यामा नोदी उतिशाय उतक्रिश्ट एई वर्षे लोकोगन ओई नोदी शकलेर जल पान कोडिया थाके तत्रत्य मानवगणेर आयुओ पूर्भेर नयाई एई वर्षे भगवान हरी बराह रुपे अबस्थान करिते छेन। इहार पाद, मुख, रिदाय, प्रिष्ठ और पार्ष्वदेश तिन्टी तिन्टी नक्षत्च विभाक्त तहाते सुभप्रद देश शकल अबस्थित रहिया आछे। सुमधूर फल विशिष्ट, सर्व काम प्रद और शर्व काम फल प्रद ब्रिक्ष शकल बस्थ्र पुन्ज प्रशब करिया थाके। एबं तदिय फल शकले अलोंकार शकल उत्पन्न होईया थाके। तथाकार भुमी, मनिमय, बायुशुन्दर गंद विशिष्ट और सर्व करिया थाके। तथारा शार्ध चतुर्द शहस्थ्र बर्ष जिविद थाके। एई बर्षे चंद्रकांत और सूर्यकांत नामक दुईटी उत्क्रिष्ट कुलपर्वत बर्ट माना थे। तथाए पवित्र और निर्मल जलो प्रभाह बोती भद्र स्वमा नामनी महा नोदी प्रिथिविते प्रभाहित है एबं आरो क्षुद्ज क्षुद्ज सहस्थ्र शहा नोदी तथाए वड्त माना थे। अन्न जिये शकल नोदी आछे ताहर मध्ये कोंटी? ताहर मध्ये कोंटी? शिरोहिनी कोंटी ग्रित प्रभाह बोती आर कोंटी दोधिर रद विशिष्टा आर एई शात्री कुल पर्भत भिन्नो आरो बहुतार क्षुद्ज क्षुद्ज पर्भत आछे। एई उत्तर कुरुदे शस्त सत शहस्त्र बनमध्यवर्ती ब्रिक्ष शकले नानाविध सुमिष्ट फल फलीत होईया थाके। एई स्थानेव भगवान नारायन मच्य रूप धारन करिया पूर्भ मस्तके अभस्थान करिते छेन। एई उत्तर कुरुदे श नक्षत्र पुन्ज नवभागे बिभक्त होईया तीन्टी तीन्टी क्रमे अभस्थान करिते छे। एई रूपे देश शकलो नवभागे बिभक्त होईया रुहिया आछे। एई बर्षे चंद्र द्विप और भद्र द्विप नामक दुईटी प्रशिद्ध द्विप आछे। उभाई शमुद्रेर मध्ये अभस्थित एबंग पभित्र हे ब्रह्म्हन एई आमी तमाके उत्तर कुरु बर्षेर विशाय सम्याक रुपे किट्तन करिलाम। अतह पर किम्पुरुष आदी वर्षेर विशाय किट्तन करितेची श्रबोन करो। तथाए शरीर धारी पुरूष गण 10 सहस्ट्र बर्ष जिबित ठाके, ततरत्य नरोनारी गण निरोग ओ सोकोहिन, ततरत्य नंदन बनेर तुल्य सु महान एक पलक्स संड आछे, ततरत्य पुरूष गण शेई ब्रिक्षेर फलोरस पान कोरिया, शर्वदा स्थीरो योवण हो पुरुष बर्षेर पर होरी बर्ष नामक आर एक्टी बर्ष वाँचे तथाए जे शकल पुरुष जन्मग्रहन करें ताहरा उतक्रिष्ट रजोतेर नियाए बर्नो शाली होए जे शकल देवो रुपी मानोब देवोलो खईते चियुत होईया होरी बर्षे जन्मग्रहन करें ताहरा तथाए इक्षूर श्पान करिया थाकें जरा ताहा दिगके पिडितो करें शुतरां के होई जिर्ण होन्ना अतो एप ताहरा ततकाल निरोग शोरिडे जिवितो थाकें आर मेरु बर्ष्ण नामग जे मध्यम बर्ष्ण जहाकी इलाब्रित कहे तथाए सूरियर उत्ताप नाई मानोब गान जरा आजिर्ण होईयना चंद्र सूरिय ग्रह नक्षत्र शकलेर किरन शकल तथाए आत्मलाब उज्वलता लाब करिते पारना कारण तथाए सुमेरु पर्भोतेरी अत्यांत जोते हे प्रकाशित हाए मेरु बर्ष्ण जहारा जन्म ग्रहन करे ताहरा शकलेई पद्मेर नियाए प्रभाविशिस्ट पद्म गंध पद्म पत्रेर नियाए आयत लोचन ओ जोम्बु भलेर रसपाई तथाए त्रयदर सहस्र बत्सर परमायु सु मेरु एबं एई बर्षके इलाब्रित कहे इहार पर रम्यक नामक जे बर्षो आछे ताहर विशय स्रबन करो रम्यक बर्षे शाती सय उन्नतो नियाग ग्रोधा नामक एक्टि बरिक्षो आछे ताहर पत्रशकल हरिद वर्ण तत्रत्य मानवगान शेई बरिक्षेर फलोरस् जाहरा शेई बर्षेर फल्भजन करे ताहरा अयोता बर्ष जीवित थाके एबं ताहरा रोतिक क्रिडा निपून सुन्दर औ दोरगंधिय बिवज्जित हये ताहर उत्तरे जे बर्ष आछे ताहर नाम हिरनमाई बर्ष एई बर्षे बहुतार कमल पुष्प द्वारा परिशोभित हिरन वती नामनी नोदी प्रभाही तखिते छे तथाए जे शकल मानव जन्म ग्रहन करे ताहरा उत्यंत बलोशाली तेजस्वी यक्षेर नियाय रूपधारी उत्यंत सत्व संपन्न धनी औशुष्रिक है याथाके शुष्टितमध्याय समाप्त एक शुष्टितमध्याय क्रष्टुकी बलीलेन मुनिबार आपनी भुमांडल समुद्र ग्रह नक्षत्र प्रभितिर स्थितिय परिमान एबंग सप्त लोग सप्त पाताल अश्वायम भुब नामक प्रसेद्ध मन्वंतर एई समस्त आमांडिका जिग्गाशा नूरुप एक खने उक्तो मन्वंतरेर परवर्ति अपर मन्वंतर शकल तत तत मन्वंतरेर अधिपति तत बंग्षिय निपति देवता ओर इशीदिगेर विशाय सुनिते आमार इच्छा हईते छे मार कंडे हो बलीलेन आमी तोमाय जे श्वायंभुब मन्वंतरेर विशाय बली आची तत परवर्ति श्वार चिश नामक अपर मन्वंतरेर व्रित्तांत श्रबन करो आश्विनी कुमारद्वय अपेक्षाव रूपवान शांत सभाब सत्चरित्र बेद बेदांग पारदस्री कनयक ब्राम्हन बरुना नदीर्तिरे अरुनास्पद नगरे बास करी तेन ओति थी पाईले तिनी शर्बोदाई प्रित होईतेन शुतरांग रात्रिकाले शमागत जने राष्ट्राय स्वरूप छिलेन शर्बोदाई ताहर बने होईतो जे आमी ओती रमोनिय बन और उद्ध्यान समुह विशिष्टो एबं बिभिधो नगर परिशोभित बसुन्धरा संदर्ष्ण करीब अनुन्तर एक ओदा ओशधी शकलेर प्रभावग्ग और मंच विद्या पार दर्श्री एक ओदि थी त शर्द्धापुत मानसे ब्राम्हन कर्त्रिक जिग्गाशित होईया शैय उतिती ताहार निकाट बिभिधो देश रमोनिय नगर बन नदे परवत ओ पवित्र स्थान समुधय बलीलें ताहते शेरी और उनास्पद निवासी ब्राम्हन विश्मायाविष्ट होईया बलीते द्विजबर आपनी अनेक देश दर्षन करिया सम्प्रती स्रांत होईया आछेन किन्तु आपनी ब्रिध्ध नहेन एमुण की एकन परियांत जोवबन अतित है नाई अतेव एतो अल्पवाईशे की प्रकारे प्रिथिवी परिभ्रमन करिया आगंतुक ब्राम्हन बलीलें बिप्र मंत्र ओशधीर प्रभावे अप्रती हत गोती होईया आमी दिनार्देर मध्ये सहस्ट योजन गमन करिया थाकी मारकंडेयो बलीलें तदनंतर शेई अरुनास पद निवासी ब्राम्हन विद्ध्वान उतितिर बाक्ये स्रद्धा युक्त होईया शादर एताहाके पुनरबार एई बाक्या बलीलें जे भगवन आपनी आमार प्रती ओसधी प्रदान रुप क्रिपा वितरों करुण कारण एई प्रिथिवी दस्षन कोडिवार नेमित्तो आमार उभिला सही आछे एई बाक्या सुनिया एई उदारो चेता आगंतुक ब्राम्हन नगरवासी विजेर पदे ओसधी लेपन कोरिया दिलें एबं ततकतित दिकेर उपदेश प्रदान कोरिलें क्रोष्ट्टु के अनंतर अतितिर पादो लेपन करिया दिले शेयी ब्राम्हन दिनेर प्रतोमार्धे शहस्ट्र योजन गमन करिवो अपरार्थे तथा होईते आगोमन करिते पारीवो एई चिन्ता कुरिया नाना प्रस्ट्रबन समन्वित हिमालाय पर्वद्धि खिवार निमित्त गमन करिलें। तथाए विचरन करिते करिते पादलाग्न हिमे ताहर परमोशदी सम्भुत पादलेप धौत हिया आगेल। शेई हिमगिरी सानु अभलकन करिते करिते संजात पुलक हिया शेई द्विजबर त्रिप्तिलाप करिते पादिलें। शेई ब्राम्हन रिष्ट चित्ते देखिते लागेलें। कोथावबा ओती मनोहर दात्यूह डाहुक कोशस्टी तित्तिर पाखी प्रभिती बिहग निकरे परिप्रित रहिया आछे। कोथावबा पुंशकोकिल गनेर मनोहर मधुरा लापे प्रतित धनीतो होईते छे। कोथावबा तोरू समुहे बिकशित कुशुमेर गन्धे शुबासित अनिल द्वारा बिजीतो होईते छे। एद बिजो तनाए हिमालाए परभत देखिया पुनरबार आगामीकल्य आशिया देखिवो एई रूप स्थिर कोरिया ग्रिहे जाईबार निवित्त इच्छा कोरिलेन। तथाए बिलम्ब बशतह पादोलेप धोगतो हवाए जडगोती होईया ब्राम्मन चिन्ता कोरिते लागिलेन। जखन हीमो जाले आमार पादोलग्न प्रलेप नस्ट होईया छे। एबं आमियो ओती दुरस्तित एई दुरगाम हिमालाय सोईले आगमन कोरिया छी तखन आमार महा संकत उपस्तित होईया छे। एखाने ओग्नी सुस्षु सनादी कारियो की रुपे संपादन कोरिबो। शोतरां नित्य क्रिया शकल नस्ट होईबे एटी रमोनियो एटी रमोनियो एई रुप कोरिया एई पर्वते आशक्त द्रिष्टी होईया आमि सतवत्सरेयो त्रिप्ति लाप कोरिते परिबना। चारिदिक होईते किन्नर गनेर की स्रबन रंजन सुमधूर आलाप सुत होईते छे। उसुमित तरो नियकर होईते शुगांध लाब कोरिया घ्राणेंद्रियो परित्रिप्त होईते छे। एखानकार बायु शुखस्पर्ष फल शकल शुराष। मनोहर सुरबर समुह जान बलपूर्भक आमार चित्त आकस्षन करिते छे। एई रुपे किछुकाल अतित होईले जोदी कोनो तपधन देखिते पाई तबे ताहर निकट ग्रिहोगा मनेरुपोदेश पाईते पारिबो। मार कंडेव बलिलेन चरण संगलग्न असधिलेव समुध्भुत सक्ति लोफ हवाये परम दुख्षित होईया शेई द्विजबर एई रुप चिन्ता करिते करिते हिमालय भ्रमन करिते लागिलेन। तत काले बरुथिनी नामे मौलेया कोनो एक महा भागा रुप शालेनी अपसरह स्वेस्था शेई मुनि स्वेस्थ के भ्रमन करिते देखिलो। द्विजबर के देखिया स्मरोशरे जर्जरीत रिदाया होईया शेई बरुथिनी तत क्षणात ताहर प्रती अनुराग बोती होईलो। बरुथिनी भाविते लागिलो एई रमोनियाक्रिती पुरुष के इनी जोदी आमाय अबग्गा ना करेन तबेई आमार जन्म सफल होईबे आहा इहार की अपूर्व रुप माधुरी की मनोहार गती आहा द्रिष्टि गाम्भीर यही बाकी चमत्कार भुमंडले इहार सद पूरुष को थाए पाईब देव देत्य सिद्ध गंधर्व पन्नग एई समस्त एई समस्त देखिया छी केंतो तन्मध्ये इहार सद्रिष रुपबान कहाकेओ देखिया नाई अमी इहार प्रोती जे रुप औनुद रागिनी इनियो जोदी आमाते तद्रुप औनु रक्त हन Тबे आमार पूरुब जन्मक्रित पुन्य संचयर फललाब होईल बोलीते हुईब इनी जदी आमार प्रती स्निक्ध द्रिष्टी पात करें तबेत्र लग किये आमा अपेक्षा पुन्यवती रमोनियार किये आछे मार कंडेय बलीलें शेई दिभ्यांग ना बरुथी नी स्मरातुरा होईया एई रूप चिन्ता करिते करिते श्वीय कमोनी यतर अंग प्रत्य जंग समुह ब्राम्हन के दर्ष्ण कराईला द्विजतनाई शेई रूप बती बरुथी नीके शंदर्ष्ण करिया पध्यादी उपचार लोईया आगमन पूर्भक बलीते लागेलें शुन्दरी तुमार बरनो कमोल गर्भेन्याए कमोनीय तुमी के काहर भारिया एकाने की कारियो करिया थाको आमी ब्राम्हन औरुनास्पद नगर होईते एस थाने आगमन करिया आछी मदिरेक्षने आमी जाहार प्रभावे एस्थाने आगमन कोरिया आछी आमार सेई अशोधिक्रित पादोलेप हिमबारी द्वारा नस्ट होईया छे एबं हिमानिते बिलिन होईया गिया छे बरुथिनी बलिलो आमी परुथिनी नामे प्रसेद्धा महा भागा अपसरा शर्वदाई एई रमोनिय परभते विचरन कोरिया थाकी बिप्रवर सम्प्रति तमाए दस्ष्रन करतो कामो परवश होईया निन्द नियता प्राप्त होईते ची बिप्रवर सम्प्रोती तुमाई दस्ष्रन करतो कामो परवश होईया निम्दनियता प्राप्तो होईते छी अग्गा करून आमी की करिबो एक्खने आमी आपनारी ओधिन होईया आछी ब्राम्हन बोलीलेन चारु हासे नी आमी जे उपाय श्वग्रिहे गमन करीते पारी ताहा आमाई बलो कल्या आणी प्रवाश वशतह एकाने आमार नित्य नोईमित्तिक समस्त कर्मेरी हानी होईते छे ब्राम्हनेर पक्षे नित्य नईमित्तिक कारियर हानी महा अनिष्टकर अतो येव हे भद्रे एई हिमालाय होईते आमाय उद्धार करो ब्राम्हन गनेर प्रवाश कखो नई प्रशंग्षनिय नहीं भिरू आमी को नई अपराद करी नाई देहो दर्श्टने कौतुहल वशतह प्रवाशी होई आची ग्रिह वाशी ब्राम्हने नित्य नईमित्तिक समस्त कर्मई निष्पन्न होई किन्तु प्रवाशी होईले तत समस्तेरी हानी होई आथाके यशाश्वेने ओधिक बोलीबार प्रयाजन की एक खने जाते सुर्यास्तेर पूर्वे श्विया आलये गमोंकोरीते पारी तुमिताहाई करो बरुतिनि भलीलो महा भागो एरुपकथा आर बोलीबेन ना जे दिन आमाय परित्याक कोरिया श्वग्रिहे गमोंकोरीबेन से दिन जानो आमार पक्खे उपस्तित ना है बिजन अंदन श्वर्गो एई स्थान अपेक्षा रमोनियो नहीं अतो एब आमरा श्वर्गो परित्याक कुरिया एखाने बास करीबो कांतो आपनी एई रमोनियो हिमा आचले आमार सोहित भिहार कुरीबेनना एखाने आमी तमाय माल्य बस्त्र अलोंकार भक्षिय भज्य ओ अनुले पन प्रदान करीबो कारण कामकर्त्रिक रहता हुईया आमी तमारी बशिभुता हुईया आची महा भाग एखाने बास करीले बिना बेनुर निश्वन किन्नर गणेर मनोहर संगित अल्हाद जनक समिरन उष्ण अन्न पवित्र जल अभिलोशित शैया और शुगांध नुले पन एई समस्तई तमार शुलाब हुईबे एई शकल एखान अपेक्षा तमार ग्रिहे की अधिका छे एखाने बास करीले तुमी कखन जराग्रस्त होई बेना कारण एई देव भुमी योवण ब्रिद्धिका आरेनी एई बोलिया ओनु राग बोती शेई कमलाक्षी ओती मात्र ब्याकुला हुईया मधुर स्वरे प् गमन कर आमी तोर निकटे एक रूप प्रार्थोना कोरिलाम तुई ताहा अन्यरूप भाबिया आमा शोहित मिलीबार चेश्टा कोरिते छीष प्रातहकाले ओ सायंकाले होम कोरिले नित्य लोक शकल लाभ होईया थाके मुरे एई अखिल त्रोईलक्य होम द्वाराई प्रति प्रिति हाये ना एई हिमालाय की रमोनियो नहे गंधर्वकिन्न राधी भिन्न आर कोण व्यक्ति आपनार उभिलोशित आपनी निस्चई एखान होईते निजालाय गमन करिते पारिबेन सम्प्रति आमार सोहित एखाने किछु काल दुरलाब शुक्षक लुपभग कोरून ब्राम्हन बलिलेन गार्ह पत्य आह बनिय अदक्षिन एई ओगनी त्रय आमार ओभिष्ट ओगनी ग्रिहोई रमोनियो स्थान एबंग विस्थरिनी देवी आमार प्रिति सम्पादन करिया आथाकेन बरोतिनी बलिलो द्विजबर अष्टविधा आत्मगुनेर मद्ये तहा ते आपना व्यातितो जीवीतो थाकिवो ना, आमी मिध्या बोलीते छीना, आपनी श्वकुलेर आनंद दायक एक्खने आमार प्रती प्रसन नहों, ब्राम्हन बोलीलें, आमार प्रती जदी यथार थई, प्रिती मोती हुईया थाको, आर आमाके जहा बोलीले, तहा जद किन्तु सम्प्रती आमार सहित अल्पकाल मात्र एखाने दुडलाव सुकभग करून। ब्राम्हन बलीलेन बरुतिने रमनी गनेर चेस्टा ब्राम्हनेर पक्षे भोगेर निमित्त नहे। उहा विप्र गनेर इहो लोके क्लेस औ परलोके विपरित फल प्रदान करिया थाके। बरुतिनी बलीलो आमी म्रियमाना होई आछी। आमाय परित्त्रान करिले आपनी परलोके शेई पुन्येर फल प्राप्त होई बेन। एबं परोजन में तज्यनित बिविद भोग लाभ करिबेन। परलोको जन्मांतरे भग्य एई उभायविध पुन्य फली आपनार लाभ होजनक किन्तु आमाय प्रत्या ख्यान करीले आमारो मृत्त्यो होई बे एबं आपनी पाओप भोगी होई बेन। ब्राम्हन बलीलें। आमार गुरु बली आछेन परोस्त्रिते औभिलाश करी बेना। अत एब तुमी बिलापी करो और जीबन त्यागी करो आमी तोमाय बा शुची हुईया गार्हपत्य अग्निके प्रणाम पूर्भक उपांशु परश्रबना यग्य जब द्वारा एई कथा बोलीते लागेलेन। भगबन गार्हपत्य अग्ने तुमी शर्व कर्मेर बीजस्वरुप आहवणिय अदक्षेन एई अग्निद्वाय तुमा हुईते उत्पन्न हुई आछेन। अन्न के हुई तदुत पादक नहे। तुमी प्रित हुईले देवगन ब्रिष्टी सश्य प्रभिती प्रदान कोरिया थाकेन। आर सश्य हुईते ही जगत प्रतिष्ठित आछे। अन्न कोन प्रकारे थाकिते पारेना। जे सत्य द्वारा एई जगत तुमा हुईते एई रुपे प्रतिष्ठित आछे। आमी शेई सत्य द्वारा जान अध्यो दिबाक और विद्यमान थाकिते थाकिते निजो ग्रिहो देखिते पाई। जे सत्य द्वारा विदिक कर्म शकल याथोचीत काले समपादित हुईया आछे। आमी जान शेई सत्य द्वारा ग्रिहो बासी हुईया अध्यो दिबाक करके देखिते पाई। जे सत्य द्वारा आमार मती परद्रभ्ये बा परस्त्रिते अभिलाशी नी है नाई। शेई शत्य द्वारा ज्यानो आमार शेई मती अध्य एविशय शिद्धिलाप करिते समर्त है एक शस्टी तम अध्याय समाप्त द्वी शस्टी तम अध्याय मारकंडेय बलीलें एईरूप बलीते बलीतेई द्विज पुत्रेर शोरीरे गार्भपत्य अग्नि आशिया उधिस्टान करिलें तहाते प्रभाम अंडल मध्यवर्ती होईया शेई ब्राम्होन मुर्तिमान अग्निर नियाय स्वयं शेई प्रदेश उध्भार्षित करिते लागिलें द्विजबर्के दर्षन करियाई तहार प्रती शेई दिव्ध्यांगना बरुतिनीर साती शय उनुरागे जन्मिया छिला किन्त एक्खने गार्ह पत्तिय नामक फव्ध्य वाहेर अधिस्टान बशतह शेई द्विजनंदन पूर्भेन्याय सत्वर गमने प्रभित्त होईले जतो दूर परियंत द्रिष्टी चले ततो दूर परियंत शेई तन्वंगी बरुतिनी ताहार प्रती एक द्रिष्टे न वाश भवन प्राप्त होईया पूर्भे जेरुप बोलिया छिलें अधुना तदनु रूप नित्य नई मित्तिक निखीलो क्रियाकला आपेर अनुष्ठान करिलें अनुँथर शेई शर्वांग सु मनोहरा बरुतिनी उक्त द्विजबरेर प्रती आसक्त चित्ता होईया दिर्गनिश्वास त्याक करिते करिते शेई दिवशेर अवशिष्ट भाग और रजनी उतिवाहित करिलो मदि रेक्षना सर्वांग सुन्दरी शेई अफ्षराह हाहा कार सब्दे रोधन पुनह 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 दिर्गनिश्वास परित्याक करिते करिते अपनाके नितान तहतो भाग्या बोल्या निंदा करिते लागिलो की आहार की बिहार की रमणिय बन की मनहर कंदर गिरीगुहा कीचुते इसे संतसलाप करिते पालिलो ना चक्रवा को युगल के रमण करिते देखिया ताहर रमण विशायस प्रिहाआजन मिलो किन्तु शेई द्विजबर कोर्त्रिक परित्याक्त होईया तक्षन शे निज योवणेर निन्दा कोरिते प्रब्रित्त होईया दुस्ट दोईबेर बसिभुत होईया आमी जे एई पर्बते आगोमन कोरिबो इहार सम्भाबनाई बाकी छिल और शेई शर्बांग सुन्दर नरबर जे आमार नयन पते पतितो होईबेन ताहाई वाके जानितो एक्खने यदि शेई महाभाग आमार सहित संगतो नाहन तबे दुर्बिश हो कामान ले दगध होईया आमी निश्चई जिवन त्याक करिबो पूर्बे जाहा आमार स्रबन रंजन छिल एक्खने द्विजबर बिरहे शेई कोकील निनाद जानो ओग्नीर नियाए आमाय दगभ करिते छे मार कंडेय बलिलेन शेई बरुथिनी एई रूप मदना अभिष्टा होईया सहसा मुनिस अत्तम के देखिते पाईलो तकन, तहार प्रती अनुक्षन तहार अनुराग ब्रिद्धी होईते लागिलो पूर्बे ओई अफ्षरा तत प्रती अतिश है अनुरक्त कोली नाअमक एक गन्धर बके दुरीभुथकोरिया दिया छिलो शे एक्षाने ताहके तदभस्त देखिया जिन्ता कुरिते लागिलो एई पर्भते जे गजगामीनी अनुक्षन निश्वास पबन पाते परिम्लान होईते छे एकी शेई बरुथीनी एकी मुनिशा अपग्रस्ता होईया छे अथबा केहोकी इहाके अपोमान कुरिया छे कारण इहार मुखे बास पास्रू परिलक्षित होईते छे अरुन्तर कोली कौतुहल परवश होईया भुख्षन सेई बिशाय चिन्ता कुरिया तपह प्रभावे यधार्थ ब्रित्तान्त बुझिते पारीलो मुणि घटितो सेई बृत्तान्त अबगत होईया कली पुनरवार चिन्ता कुरिते लागिलो आमार पूर्वक्रित पुन्य फलेई आमार एई अभिलोशित सम्पादित होईयलो आमी अनुरक्त होईया पुनहा पुनहा प्राठ्थना कोरिलेओ जे आमाए दुरिक्रित कोरिया आछिलो शेई बरुतिनी अद्यो आमार शुलाब होईबे एई अपसरा मनुष्येर प्रति अनुरागिनी होईया छे एक्खने आमी यदी मुनिर रुपधारन कोरी तब्या आमार प्रतियो निस्चीत अनुरक्ता होईबे आरकाल बिलंब कोरी कैनो मारकरंडेयो बोलिलेन तदनंतर शेई कोली आत्म प्रभावे शेई ब्राम्हने रुपधारन कोरिया जेखाने बरुतिनी पविष्टा छीलो तथाए बिचरन कोरीते लागिलो क्रिशांगी बरा रोहा शेई मुनी बेर्स धारी कोलीके देखिया मुनी ज्याने अलहादे इसत प्रफुल नायना होईया तत समिपे आगमन पूर्भक आमार प्रति प्रसन्न होउन एई कथा पुनहा पुनहा बलिते लागिलो आरो बलिलो आपनी आमाय पुरित त्याक कोरीले आमी जीवन विशर्जन कोरीबो आमी जीवन त्याक कोरीले आपनार अधर्म होई बे एबंग शेई अधर्म जन्न क्रिया लोप अभशंभावी एई महा कंदर विशिष्ट हिमालाय पर्वते रमोनियो गुहाए आमार शोहित संगत होईया आमाय रुख्खा कोरीले तज्जनित धर्म अभश्षई लाब कोरीते पारीबेन महा मते आखन परियंत निस्चिन्त आमार आयोह शेश है नाई सेईजन नई आपनी निब्रित्त होईया आमार रिधाय आनोंद अनुभाप कराइलेन कली बलीलो क्रिशोह दरी की करी एखाने धाकिया आमार क्रिया अलोप्त होईबेई एबं तुमियो एईरुप अनुरोद बाक्कियो बलीते छो सुतरांग संकटे पोडिया आमाय सम्मत होईते होईलो किन्तु आमी जहा बलीते छी यदि ताहा स्विकार करो तबेई तोमार सोहित आमार मिलन होईबे अन्य था नही बरुथिनी बलीलो आपनी जहा बलीबेन आमी ताहाई करीबो यहा ते संदेह करीबेन आमी मित्या बलीते छी ना आपनार कती दविशाय आमी एखनी संपादन करीबो कोली बलील सब्भ्र तबे एई युणिकार करो जए बने बिहार काले तुमि आमाई देखीते पाईबेना आमार सोहित तोमार निमिलीत नायने संग सर्च करीटे होइबे बरुथिनी बलीलो ताहाई होग आपनार 30 रूपेई संपन्न होइबे आमी एक्खने श्विकार कोरिते ची जे शर्ब प्रकारे आपनार बोशिभुत होईलाम आपनार मंगल होग 26 तम अध्याय समाप्त 36 तम अध्याय मारकंडेय बुलिलेन कोली शेई बरुथिनी शोहिद गिरिसा आनू मनहर कुसुमित कानन मनग्ग सरबर रमनीयकुंदर नदी पुलिन ओ अपरापर मनहर देश समुदाय प्रोरिष्टांतह करोने बिहार कोरिते लागिलो अनला अधिश्ठित होईया शेई ब्राम्हनेर याद्रिश तेजस्विरूप होईया छिलो बरुथिनी सम्भोग काले निमिलित नयने ताहई चिन्ता करिते लागिलो तदनांतर शेई अपसरा यथा काले गंधर्वेर अउरसे गर्भ धारन करिलो बिहार समये द्विजरूप चिन्तन बशतह तत काले ताहर रूप ताद्रिश तेजस्वि होईलो शेई भिप्र रूप धारी कंधर्व गर्भिनी बरुथिनी के सांत्वना करिया ताहर निकट बिदाय ग्रहन पूर्वक तधा होईते प्रस्थान करिलो दिवाकर जेरूप श्विय रोचिही अर्थात किरन माला द्वारा दिक्षक लुद्भासित करें तद्रूप अंगप प्रभाय चतुर्दिक बिदिपित करिया प्रज्वलित हुतार्शने नियाई दिप्ति शाली एक बालोक यथा काले जन्मग्रहन करिलो श्वरोचिही अर्थात श्विय अंगप प्रभाय भासकरें नियाए दिप्ति पाईते लागिलें बोलिया उक्त बालोक श्वरोचह नामे प्रसिद्ध हुईलें ससधरेर कला निचाय जामन शुक्ल पक्षे दिन दिन ब्रिद्धि पाईया थाके तद्रूप उक्त महानुभब बालोकेर गुन समुह प्रति दिन बयोनुरूप ब्रिद्धि पाईते लागिलो शेई महा भाग श्वारोचह क्रमसह चारी बेद निखिल शास्त्र अथनुर बेदे सु सेक्षित हुईया योगण सिमाए पदारपन करिलें शेई सोभन गते श्वारोचह क्नोसमाय मंदर पर्वते विरण करीत करीते गिरी प्रस्थे एक्टी भयवियोहला कना के देखिते पाईलें शेई कॉन्ना तहां के देखिया रुख्षा करुन एई कदा बोलीलो तिनी ओ भय बियोहल लोचाना कुन्ना के भय ना आई एई बोलिया आश्वास प्रदान करीलें। तिनी बीर जनोजीत बाक्ये तुमार की होई आछे यहा जिग्गाशा करीले शेही कुन्ना श्वास आक्षेपेर शोहित अस्फूट बाक्ये बोलिते लागिलो इंदीबर ना विद्याधरेर कन्ना ओ दितियोटी पार मुनिर दुहिता आमी तहा दिगेर शोहित एक दिन कोई लास तटे गमन करिया तथाए एक मुनिके दिखिया छिलाम। तिनी ओती दुरबल तहार अबयब तपहकले शे ओती मत्रक्रिशो क्षुधाय कंठक्षेन कोटर गत अक्षि तार का जान चक्षुफाटिया निर्गत होईते छे आमे शेई तापसके उपहास कोरिले तिनी क्रुद्ध होईया ओती क्षीन कंठे अधर पल्लब इशत कोमपित करोदो तत काले आमाए एई शाब प्रदान कोरिले अनारिये दुष्ट तापसी तुई आमार उपहास कोरि अचिरात राक्ष से निकट पराभा प्राप्त होई बी मुनी एई रूप अभिशाप प्रदान कोरिले आमार सेई शोखित द्वाए ताहके एई बोलिया भर्चना कोरिते लागिल जे तुमार क्षमा अभिहिन ब्राम्वन्य धीक तुमी ये तपस्तिया कोरिया आछो इरशकार स्रबने शेई अतुर्ल प्रभाव शाली मुनी ताहा दिगके अभिशाप प्रदान कोरिलें एक जन के बोलिलें तोर सर्बांगे कुष्ठ होई बे एबं अपरके तोर क्षयरोग जन्मी बे एई बोलिया अभिशामपात कोरिलें मुनी एई कथा बलिते बलिते ब आररा शेंग प्रित्याक करिते छेना एई नििकटे ही गर्जन करिते छे आपनी सुनीते पाइ़िते छेन अस्त्र समुदायर शार द्वारा नेर्मित एई प्रसिद्ध अस्त्र आपना के प्रदान करिते छी आपनी यहा द्वारा आमाई एई बिपदे रोख्खा करून। बीरबर एई अस्त्र पुर्वे पिनाक पानी रुद्र श्वायम्भुब मनुके प्रदान करिया अचिलें। अस्त्र शकलेर आश्त्रय स्वरुब एई शेई बेग गामी अस्त्र ग्रहन करिया यहा द्वारा विप्रसमुत बादित राक्षस के बिनाश करून। पुर्जन करिते करिते तथाए उपस्ति थोईलो। विद्याधरीके ग्रहन करिलो। तहाते शेई सुमध्यमा त्राही त्राही शब्दे करूनस्वरे बिलाप करिते लागिलो। तदन अंतर श्वरोची ही शेई दिके एकबार द्रिष्टि पाद पूर्वाक साती सयक क्रुद्ध होईया धनुके। ओती भयंकर प्रचन डास्त्र संग योजित करतो शेई राक्षसर प्रती अनी मीश नयने द्रिष्टि करिते लागिलेन। तद्रिष्टे भयवियवल हुईया तखन शेई निशाचर मनोरमा के पुरित्याग करिया। श्वरोची के बलिलो जे प्रशन्न हुँन अस्त्र प्रती संग हार करुण आमार ब्रित्तांतो बलिते ची श्रबन करुण। महानुभब अति तेजस्वी श्रबन करुण। महानुभब अतितेजस्वी धीमान ब्रम्हमित्र जे दुरंत शाप प्रदान कोडिया चीलें आपनी आमाय ताहा होईते मुक्त कोडिया चीलें भागो आपना अपेक्सा आमाई ओधिकुपकारी आर्के होई नाई कारण आपनी आमाई महा क्लेशकर ब्रम्ह साप हईते मुकतो करीलें श्वरोचिही बलीलें महत्मा ब्रम्ह मित्र मुनी तोमाके पूर्वे की निमित्तो कि द्रीशम शाप प्रदान करीलें राक्षस बलील ब्रम्हमित्र मुनी अथर्भवेदेर 13 अधिकारे ज्यानलाब कुरिया आडभागे विभक्तो समस्त आयुर्वेद अध्यायन कुरिया आछिलेन आमार नाम इन्दिबर आमी एई कन्नार पिता अखडगी नललाब नामक विद्याधरेर पुत्र आमी पूर्वे उक्त ब्रम्हमित्र मुनीर निकटे एई प्राठ्थना कुरिलाम जे भगवन आमाय निखील आयुर्वेद शास्त्र प्रदान कुरून बीर बर बिनयावन तो हुईया पुनाह पुनाह प्राठ्थना कुरिले जखन मुनी आमाय आयुर्वेद विद्या करिते लागिला मुनी शेई हस्तिये आमाय जानीते पारिया क्रोधे कमपित ग्रीव हुईया एई पस्चा अदुक्त निष्ठुर भाक्य बोलीलेन दुर मते तुई राक्षसेर नियाय अद्रिश्च थाकिया बिद्या अपहरन करिया छिस और आमाके अबग्गा करिया उपह करिते छेश अतव तुई आमा शापे स्वाधिक आर विच्च्यूत हुईया सब्त रात्रेर मध्य राक्षस हुईबी तहाते कोन शंदे हो नाई तीनी एईरूप शाप प्रदान करिले आमी प्रणिबात प्रभिती उपचार द्वारा ताहा के प्रशन न करिलाम ताहाते बिप्रतत क्षणात म्रिदुमान से हुईया पुनरबार बोलिले न गंधर्भ आमी जहा बोलिया आछी तहा अवश्षय हुईबे तहा रन्य था हुईबे ना किन्त तुमिराक्षस हुईया पुनरबार श्विय देहो प्राप्त हुईबे तुमिराक्षस अत्व प्राप् श्वकियो देहो गंधर्व लोके श्वकियो अधिकार प्राप्त होई बे महा भाग आपनी एक्खने आमाई एई निशाचरत्त्व रूप महा भाय होई ते मुक्तो कोरिलेन अतोए बीर बर आमार निकटे बर प्राठ्थोना कोरून महा मते एकन्ना अपनाके शंप्रदान कोरितेची आपनी एहाके भारिया रूपे ग्रहुन कोरून एवं आमिशेई मुनी सकाशे जे अस्टांग आयुरबेद शकल प्राप्तो हुई आछी ताह प्रदान कोरितेची ग्रहुन कोरून मारकन डेह बोलीलें दिभ्यांबर दिभ्य माल्य दिभ्य भूशन ओ पूर्भतनो देद दिभ्य देह धारी शेई गंधर्भ एई बोलिया श्वरोचिके आयुर्वेद विद्या प्रदान करतो जखन कुन्ना सम्प्रदान करिते उपक्रम करिलो तखन शेई कुन्ना रूप धारी पिताके बोलिते लागिलो पिताह एई महात्माके दस्षन करिया अबधी इहार प्रती आमार उनुराग जन्मी आछे विशेई शतह एक्खने इनिउपकारी किन्तु आमार दुई जन्न दुख्ष भोग करिते छे अतो एव एक्खने इहार शोहित आमार भोग अभिलाश करा उचित नहे शभाब मनहर पुरुषे राओ जखन एई रूप निशंशता चरण करिते पारे ना तखन आमार नै शरला रमनी तहाकी रूपे करिते पारीबे ताहरा जयमन आमार जन्न कन्या अबस्ताए दुख्ष भोग करिते छे आमियो त्यामोनी आभित हई या तद्रूभ अबस्थाती थाकिवो श्वरोची बलीलेन सुमध्यामे शोक परित्या करो आयुरवेद शास्त्र प्रशादे तमार शोखित द्वायके रोग विमुकता करिवो मारकंडेव बलीलेन तदनंतर स्वरोची ही शेई मंदरा चले पित्रिदत्ता उक्तो चारू लोचना कन्नाके यथा विधाने विभाह करिले गंधर्व कन्नाके संप्रदाना नंतर सांत्वना करिया दिभ्य गमने स्वपुरे गमन करिलो मनोरमार शोखित द्वाय मुनिशापे रोगाक्रांत होईया जे उद्ध्याने अवस्थान करिते शिलो श्वरोची ही तखन क्रिषांगी युवती भारिया शोहित तधाय गमन करिलेन तद परे आयुर्वेद शास्त्र विशारद अप्रति हतो प्रभाव श्वरोची रोगाग्न ओशधी रश्ट द्वारा शोखित द्वायर देहो निरोग करिया दिलेन तखन शेई ब्याधी मुक्ता ओती रुपबोती कन्ना द्वायर अंग प्रभाव मंदर पर्भत दिप्ति पाइते लागिलो त्री सोष्टी तमोध्याय समाप्त